Android smartphone के चार ऐसी सेटिंग जिनको आपको अभी और इसी वक्त बंद कर देनी चाहिए। क्या आपका एंड्रॉयड फ़ोन की जो बैटरी है वह जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाती है? आपके फ़ोन का जो डेली का डेटा होता है वह जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाता हो? इसके अलावा आपका फ़ोन स्लो चलता हो, हैंग करता हो, यदि ये सारी प्रॉब्लम्स आपके साथ भी है तो आज के वीडियो में मैं बेसिकली इसी के बारे में बात करने वाला हूँ, इसके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए यदि आप एंड्रॉयड फ़ोन का इस्तेमाल करते हो तो। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं कर लेता हूँ वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं Vikash4u YouTube चैनल। तो दोस्तों यहाँ पे जो सबसे पहला सेटिंग है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सेटिंग आपके फ़ोन में बेसिकली बैटरी को और साथ ही साथ डेटा को भी बहुत ही ज़्यादा सेव करेगा। तो दोस्तों इसके लिए आपको सिंपली अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा और यहाँ पे आपको लोकेशन वाले आइकन पे क्लिक करना होगा। दोस्तों सब फोन का सेटिंग अलग-अलग होता है। यदि आपके फ़ोन में सेटिंग नहीं मिल रहा है तो आप सिंपली इस पर सर्च कर लेंगे लोकेशन और इस पर टैप कर देंगे। यदि यह ऑन नहीं है तो सबसे पहले आप इसे ऑन कर लीजिए। इसके बाद आपको नीचे स्कैनिंग वाले आइकन पे क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक वाईफाई स्कैनिंग और दूसरा का ब्लूटूथ स्कैनिंग का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे आपको इन दोनों ऑप्शन को टर्न ऑफ कर देना है। इससे क्या होगा दोस्तों, जब भी आप लोकेशन का इस्तेमाल करोगे तो यह वाईफाई स्कैनिंग या फिर ब्लूटूथ स्कैनिंग नहीं करेगा, जिससे आपकी फ़ोन की जो बैटरी और साथ ही साथ डेटा बहुत ही ज़्यादा सेव होगी। अब बात करते हैं नेक्स्ट सेटिंग के बारे में। अगर दोस्तों मैं आपसे कहूँ कि ये जो सेटिंग्स है आपके फ़ोन में बाय डिफ़ॉल्ट ऑन ही रहता है और ये आपके फ़ोन में सबसे ज़्यादा बैटरी को कंज्यूम करता है, साथ ही साथ आपके डेटा को भी बहुत ही ज़्यादा खर्च करता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ आपके फ़ोन के प्ले स्टोर के बारे में। तो इसके लिए आपको सिंपली अपने फ़ोन के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना होगा। इसके बाद आप जाएंगे अपने प्रोफाइल पे। अब आपको नीचे एक सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा तो इस पर टैप कर देंगे। इसमें आने के बाद आपको नीचे एक नेटवर्क प्रीफरेंसेस का ऑप्शन दिखेगा जिस पे टैप करना होगा। तो जैसे ही आप इस पे टैप करेंगे तो आपको नीचे एक ऑटो अपडेट ऐप्स और साथ में ही दूसरा ऑटो प्ले वीडियोज का ऑप्शन दिखेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इन दोनों ऑप्शंस को बंद कर देना। तो आप यहाँ पे सिंपली किसी एक पे क्लिक करके इसे डोंट ऑटो अपडेट पे क्लिक करके इसको सेव कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि कोई भी ऐप्स ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन में अपडेट नहीं होगा, जिससे जाहिर सी बात है कि आपकी फ़ोन की जो बैटरी है वो तो बचेगी ही, साथ ही साथ आपकी डेटा भी बहुत हद तक सेव होगा। अब नेक्स्ट सेटिंग की तरफ बढ़ते हैं। ये जो सेटिंग है दोस्तों उन लोगों के लिए वरदान साबित हो सकता है जिनकी मोबाइल डेटा बहुत ही जल्दी जल्दी खत्म हो जाती है या फिर कहें खर्च हो जाती है। यस, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ बैकग्राउंड डेटा रेस्ट्रिक्टेड मोड की। तो दोस्तों इसके लिए आपको सिंपली अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा और यहाँ पे आपको मैनेज ऐप्स वाले आइकन पे जाना है। इसके बाद जो भी एप्लीकेशंस आपको लगता है कि यार ये जो एप्लीकेशन है बहुत ही ज़्यादा डेटा खर्च कर रही है, तो आप सिंपली उस एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लेंगे इसके बाद आप डेटा यूजेज पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप थोड़ी सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक बैकग्राउंड डेटा का ऑप्शन दिखेगा, जिसको आप यहाँ से सिंपली इसे टर्न ऑफ कर सकते हैं। इसे जैसे ही आप बंद कर दोगे तो ये जो एप्लीकेशंस है, यदि आप इसका यूज नहीं भी करते हैं तो ये बैकग्राउंड में किसी भी तरह के डेटा का इस्तेमाल नहीं करेगा। इससे क्या होगा कि आपके मोबाइल में बहुत ही ज़्यादा डेटा तो बचेगा ही, साथ ही साथ बैटरी भी बहुत ही सेव होगी। अब दोस्तों नेक्स्ट जो सेटिंग है उससे आप किसी की भी चोरी को आसानी से पकड़ सकते हो। दोस्तों आपके घर में जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं वो प्ले स्टोर पे कोई गेम खेलते हैं या फिर कुछ भी सर्च कर लेते हैं, और यदि आप उससे पूछते हो तो वो कहता है कि ना जी ना, मैंने तो नहीं किया। तो वह बंदा क्या करता है कि सिंपली सर्च हिस्ट्री में जाकर यहाँ से आपकी चोरी को पकड़ सकता है। दोस्तों अदर जगह तो होता है कि आप यहाँ से इसे सिंपली डिलीट भी कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता है। तो यदि आप इससे बचना चाहते हो तो सिंपली आप अपने प्रोफाइल पे जाओ, इसके बाद आप नीचे सेटिंग वाले ऑप्शंस पे जाओ और फिर आपको जाना होगा जनरल वाले ऑप्शंस पे। अब आपको जाना होगा अकाउंट एंड डिवाइस प्रेफरेंसेस पे। इसमें आने के बाद जब आप थोड़ी सा नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे एक क्लियर डिवाइस सर्च हिस्ट्री का ऑप्शन दिख जाएगा। इस पे क्लिक करने के बाद आपने प्ले स्टोर पे जो कुछ भी सर्च किया है वह सारा का सारा आप क्लियर हिस्ट्री पे क्लिक करके यहाँ से इसे बिल्कुल क्लियर कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इन फ्यूचर आपको ऐसी वीडियो मिलता रहे। मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।